हालो दूसरे गरीज में आपका स्वागत है दोस्तों Samsung Galaxy A13 लॉंच हो रहा है वो भी उसके साथ 700 SoC चिपसेट के साथ 6.48 का इसडी प्लस आपको डिस्प्ले दिया जा रहा है और यहां पर 5000 एमेस की बैटरी के साथ 30 वार फॉर्ट सार्जिंग के सपोर्ड भी आपको देखने को मिल रहा है लेकिन सबसे बड़ी इंट्रेस्टिंग चीज यह है इसमें कि यह Samsung Galaxy A12 का ही सक्सेसर होगा अब यहां पर दो है अगर आप चैनल पर पहली बार आया है तो प्लीज आप सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको ऐसे वीडियो मिलता रहे है चलिए हम शुरू से शुरू करते हैं दोस्तों Samsung Galaxy A13 यह Samsung ने ऑफिशली तोर पे इस फोन को लेकर एहलान अ आपको Samsung Galaxy A12 में दे रखा था कैमरा सेम सेम आपको ऐसे ही नजर आएंगे अब यहां पर दोस्तों कर बात करूं A12 में जो में सेंसर 48 मेंगा पिक्सल का दे रखा था वहीं साउथ कोरिया में पब्लिकेशन दल इलेक के रिपोर्ट की हिसाब से कि A13 में Samsung Galaxy A13 में 50 मेंगा पिक अल्ट्रा वाइड सेंसर और 2 मेगा पिक्सल का माइक्रो और डिप सेंसर भी शामिल होंगे फ्रेंट में 8 मेगा पिक्सल का कैमरा होगा जो सेंसर वाला है जा दिये जाने की भी उमीद है यह भी कन फॉर्म रिपोर्ट के भी हिसाब से नहीं है डिवाइस को लेकर कुछ हफ रखते हैं जिसमें आपको तीन वेरिंट मिलेंगे 4GB 6GB और 8GB में आएंगे जिनका stories भी आपको difference भी मिलेगा लेकिन यहां पे जो 6GB के साथ 8GB के साथ same stories आपको रहेंगे 128GB बाकि 4GB के साथ आपको 644 का stories भी आपको देखने को मिलेगा दोस्तों इंडिया में launch की डेट जो य चलना है कि Samsung Galaxy A13 टोल कही सक्सेसर है तो फरवरी में लाउंच हुआ था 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 फिर से यह अगले साल आने की उम्मीद है कि फरवरी किसी भी मंत में आपको फर्स सिकेंड वीक में आपको लाउंच होते हुए दिख जाएगा बस दोस्तों उम्मीद करते हों कि वीडियो आपको कर दो – जाएगा जाता हुआ Means कि जाएगा झाली साल आपको खिए।